दोस्तों कैसे हैं आप सब आप सब आप सब ठीक होंगे और आज मैं बनाने वाली हूँ एक बोडी पॉलिशिंग फेस मास्क बोडी मार्क जो भी आप बोल लीजिए उसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए चंदन पाउडर, मुलतानी मिट्टी पाउडर, रोज वाटर हैं तो दही भी डाल सकती हैं आपको कच्छे दूद में सबको मिक्स करना है अगर आप ब्राइडल है और आपकी शादी होने वाली है या फिर वैसे भी आप बोडी पॉलिशिंग करना चाहें तो आप कर सकती है और इसमें मैंने डाला है चावल का आटा थोड़ा सा इन सब आपको अच्छे से मिक्स करने के बाद पांच मिनिट रख दें आपको डालना है बदाम का तेल नहीं तो नारियल तेल डाल सकते हैं बदाम का तेल एक चमच जितना डाले अच्छे से मिक्स करें उसके बाद पांच या दस मिनिट के लिए रख दीजिए और फिर आप नहने जाएं तो ना आपको face wash की जरूरत पढ़ने वाली है ना तो आपको साबून की जरूरत पढ़ने वाली है पूरी body इससे आप clean कर लीजे आप उसको लगा के दस या पंदरा मिनिट फूल body पर रहने दे फिर अच्छे से massage करें दोस्तों आप बात्रूम में करें तो बैटर है लेकिन मैं आपको दिखाने के लिए यहां लगा रही हूँ और जो भी आपने पहना है उसको उतार दीजिए उसके बादी आप लगाए तो बैटर होगा अपने जोएलरी बगेरा पहने हैं दागे पहने हैं रिंग पहने हैं कुछ भी पहने आप निकाल दीजिए अच्छे से चला लेना है इसको और आपको पूरी body पे लगाना है अच्छे से मैंने face wash भी नहीं किया है ना मैंने कुछ किया है मैं नहाने जा रही थी उससे पहले मैं लगा रही थी अभी मैं आपको हाथों पे और फेस पे नेक पे लगा के दिखाऊंगी फिर मैं बात्रुप में जाके अच्छे से पूरे बाडी पे लगाऊंगी अच्छे से मसाज करूंगी और सीरियसली गाइज ये बहुत ही अच्छा फेस पेक बोलो, फेस मास्क बोलो बाडी पॉलिशिंग बोलो फूल बाडी पेक बोलो इतना सुन्दर है क्योंकि इसमें है चंदन, मुलतानी, मिट्टी और बेसन, हल्दी के बाद हमने डाली है हल्दी डाली है बदाम का तेल डाला हुआ है और चावल का आटा डाला है ये बोडी उप्टन इतना सुन्दर है आपका संटेन निकाल देगा बोडी पे अच्छे से लगा के मसाज करे और सीरिसलिगाई सी उप्टन है आपकी बोडी को इतना अच्छे से डीपली क्लीन कर देगा आप हफते में एक बार कर सकती है चाहें तो दो बार कर सकती है आप सबको मिक्स करने के बाद बात्रूम में एक एर टाइट डबे में रख दीजिए और जब भी नहने जाए कच्छा दूद लेके जाए उसमें मिक्स करने के बाद आप पूरी बॉड़ी पे लगाए अगर आपकी शादी होने वाली है तो आप जरूर लगाए चाहे गर्ल्स हैं बॉइस हैं और वैसे भी आपकी फूल बॉड़ी पे संटेन वगेरा हो गए हैं तो आप इसको अच्छे से लगाए एक महीने में आपको काफी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे सारा काला पंदूर हो जाएगा आपकी स्कीन है इतनी ब्राइटन अप हो जाएगी तो आप देख सकती हैं ना मैंने face wash यूज्ट किया था ना मैंने साबन वगेरा यूज्ट किया था सिर्फ मैंने वही उप्टरं से नाया था और आप देख सकते कितना उसने क्लीन कर दिया है एक फेस पर अलग सा ग्लू लग रहा है नहीं मैंने कोई आपना जाता है तो आप इसको ये कोनी बगिरा भी आपकी डार्क उसको भी लाइटन अप करेगा ब्राइटन अप करेगा आपकी स्कीन को बहुत ज्यादा बैटर बैना देगा और इसके बाद आप तुरिंट अपना स्कीन केर कर लीजिए फूल बॉड़ी पे तुरिंट करे और सीरिसली आपकी स्कीन को इतना इतना लाइट अप कर देगा और अगर शाधिया वगेरा है आपकी शादिभी यूने वाली तो भी यूस कर सकता है कोई भी एज वाले हो या चोटे हो बड़े हो गल भी सो मैंने बाल खोल लिए थोड़ी में अजिवती ले ब्लेक हेड, वाइड हेड, संटेंज, संबर्न जो भी आपकी स्कीन में है इवन टोन है इसको यह टोन अप कर देगा आपकी स्कीन को लाइटन अप ब्राइटन अप करेगा और जितनी भी समस्या है बॉडी पॉलिशिंग का काम करेगा आपको बाजर जाने की जरूरत नहीं है घर पर ही आप कर सकती है और इसके अंदर हमने इतनी अच्छे चीजे मिलाई हैं कि वह आपकी स्कीन को बहुत बहतरी रिजर्ट देखेगा आप एक और दो महीने इसको करके देखिए वाकिए में आपकी स्कीन जो है वह चमक जाएगी जिसको बोलता है ना गॉल्ड्टन ग्लोय आपकी स्कीन पे पूरी बॉड़ी पे आो आज्याएगा और आप आपने आपको किसी और की साथ कमपेर मत कीजिए आपकी स्कीन जैसे आपका कलर जैसा है आप चाहे पतली है मोटी है फिगर है ना है आप ऐसा मत सोचिए कि वह अच्छी लगती है यह अच्छी लगते है वह अपने आपको खुश रखे आएने में देखे और बस यहीं सोचिए कि मुझसे जादा खुबसुरत कोई नहीं है जब आप positive thinking जो होती ह हमारी positive vibes होते हैं तो आप जितना positive रहेंगी अच्छा सोचेंगे अपने बारे में उतना ही अच्छा होगी लेकिन अगर आप ही ऐसा सोचेंगे मैं आच्छी नहीं लिखती हूँ मैं ऐसी हूँ मैं वैसी हूँ मेरी skin अच्छी नहीं बेकार है तो seriously वह चीज़ भी काम करेग आपका skin जो है वो बिगरता जाएगा इससे अच्छा के positive सोचेंगे और ऐसा सोचेंगे मैं बहुत खुबसूरत हूँ अपने आपको खुश रखें आईने में देखें और आप वाकही में बहुत खुबसूरत है आप जो भी है जैसे भी है आपका skin tone जो भी है dark है light है बस इ मैं यही कहना चाहूँगी और इसको जरूर इसको इस्तुमाल कीजिए और थैंक्यू आप मुझे बहुत सारा प्यार दे रही है तो उसके लिए मैं दिल्शेश शुक्रिया कर रही हूँ और बस positive रही है अपने बारे में अच्छा सोचें सबके बारे में अच्छा सोचें लिए और आइनमें देखके कहें के वही तुम तो बहुत जादा beautiful हो तो वाकि में यह चीज़ काम करेगी और वाकि तो में बैठी हूँ आपके लिए तो थैंक्यू सो मच पो वाचिं गाइस और इस उप्टें को आप जरूर यूज़ कीजिएगा और फिर मुझे जरूर ब